हेलो दोस्तों, welcome to Pabbly. आज का हमारा टॉपिक है how to upload YouTube video for new WooCommerce product. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कैसे आप ऑटोमेटिकली एक वीडियो अपलोड कर सकते हैं YouTube पे जब भी एक न्यू प्रोडक्ट क्रिएट हो आपके WooCommerce में। जी हाँ दोस्तों, ये पूरा प्रोसेस आप कर सकते हैं ऑटोमेट Pabbly Connect की मदद से। अब जानते हैं प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ट्रिगर में मैंने लिया है WooCommerce, एक्शन में मैंने लिया है YouTube। तो जब भी कोई न्यू प्रोडक्ट क्रिएट होगा WooCommerce में, उसकी वीडियो हम marketing पर्पस के लिए YouTube में अपलोड कर देंगे ऑटोमेटिकली। अगर आप भी ये प्रोसेस सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये है Pabbly का लैंडिंग पेज और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउजर में टाइप करके pabbly dot com। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूजर हैं तो आपको क्लिक करना होगा साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट बना सकते हैं केवल दो मिनट में। मैं क्लिक करूंगा साइन इन वाली बटन पे क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूजर हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे टॉप राइट कॉर्नर पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा जो बोलेगा एंटर वर्कफ्लो नेम here. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है। लेट्स से मैं मेरी वर्कफ्लो को नाम देना चाहता हूँ upload YouTube video for new WooCommerce product. दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, इसलिए हमने ये नाम दिया है। आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं। यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे ये वाली स्क्रीन पे। अब यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जिनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर और एक्शन पे ही पूरा automation काम करता है। ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो, तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे automation को स्टार्ट करता है और एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं। तो आइए ट्रिगर एप्लीकेशन चूज़ करते हैं। हम यहाँ पे हम सिंपली चूज़ करेंगे यहाँ पे WooCommerce, ये हमको WooCommerce मिल गया नीचे। और ट्रिगर इवेंट में हम चूज़ करेंगे न्यू प्रोडक्ट क्रिएटेड। तो मैंने यहाँ पे न्यू प्रोडक्ट क्रिएटेड चूज़ कर लिया। उसके बाद दोस्तों हमको एक वेबहुक यूआरएल मिल गया है। अब दोस्तों वेबहुक यूआरएल की मदद से आप क्या कर सकते हैं, कोई सी भी एप्लीकेशन को Pabbly Connect में कनेक्ट कर सकते हैं। ये एज अ ब्रिज की तरह काम करता है। अब हम वेबहुक यूआरएल की मदद से WooCommerce को Pabbly Connect से करेंगे कनेक्ट। यहाँ पे आप कुछ हेल्प डेस्क में कुछ डिटेल्स देख सकते हैं, जैसे कि navigate to left side bar WooCommerce, then go to settings, go to advance tab and go to webhooks, click add webhooks button, the webhook data box appears. तो दोस्तों इन डिटेल्स को पढ़ के आप ये सेटअप पूरा कर सकते हैं। मैं आपको डायरेक्टली ले चलता हूँ WooCommerce पे और ये पूरा प्रोसेस बताता हूँ। ये है हमारा WooCommerce। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे दोस्तों, सबसे पहले हम जाएंगे सेटिंग्स पे और सेटिंग्स पे जाने के बाद हमको जाना है एडवांस वाले ऑप्शन पे। ये एडवांस दिख रहा है हमको, इस पर क्लिक कर देंगे और उसके बाद हमको जाना है वेबहुक्स पे और वेबहुक्स पे जाने के बाद हमको क्लिक करना है ऐड वेबहुक पे। तो हम एक न्यू वेबहुक क्रिएट कर रहे हैं बेसिकली और इस वेबहुक को हमको कुछ नाम देना है। तो लेट्स से मैं इसको नाम देता हूँ सैम्पल वेबहुक। आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं। यहाँ पे स्टेटस हमको रखना है एक्टिव और टॉपिक में हमको रखना है प्रोडक्ट क्रिएटेड। तो यहाँ पे हम नीचे जैसे ही करेंगे स्क्रॉल तो आपको प्रोडक्ट क्रिएटेड मिल जाएगा। और डिलीवरी यूआरएल में दोस्तों आपको वो वेबहुक यूआरएल डालना है जो आपको Pabbly Connect से मिला है। तो मैं Pabbly Connect पे जाऊँगा, यहाँ से इस यूआरएल को कर लूँगा कॉपी। जैसा कि आप नीचे भी देख सकते हैं, copy the webhook link above and paste it under delivery URL field.
तो हमको ये डिलीवरी यूआरएल वाला जो फील्ड है इसमें इसको सिंपली कर देना है पेस्ट। ये मैंने पेस्ट कर दिया है और उसके बाद आपको क्लिक करना है सेव वेबहुक पे। तो हमारा जो वेबहुक है वो अपडेट हो जाएगा और यहाँ पे सेव हो जाएगा। जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, वेबहुक अपडेटेड सक्सेसफुली। अब दोस्तों मैं Pabbly Connect पे जब आपको लेकर आऊँगा तो यहाँ पे हमको एक रिस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है जिसमें लिखा है वेबहुक आईडी 840। तो हमको पर्टिकुलर वेबहुक जो सेटअप करा है उसकी यहाँ पे एक आईडी रिसीव्ड हो गई है और ये रेस्पॉन्स हमको नहीं चाहिए, हमको चाहिए एक प्रोडक्ट क्रिएट हो उसका रेस्पॉन्स। तो हम क्लिक करेंगे रिकैप्चर वेबहुक रिस्पॉन्स पे यहाँ पे और अब नीचे हमको यहाँ पे शो होगा नोट में now log in to the application where you have added the webhook URL and do a test submission record so that the data can be recorded here in the webhook URL webhook response. तो बेसिकली हमको एक टेस्ट सबमिशन करना है, एक प्रोडक्ट क्रिएट करेंगे हम WooCommerce में और उसका रेस्पॉन्स हमको यहाँ पे रिसीव्ड होगा Pabbly Connect में। तो मैं ले चलता हूँ आपको WooCommerce पे और यहाँ पे दोस्तों हमको जाना है प्रोडक्ट्स पे और क्लिक करना है ऑल प्रोडक्ट्स पे। तो ऑल प्रोडक्ट्स पे जैसे ही मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मेरे को ऐड न्यू का ऑप्शन मिलेगा। जैसे ये ऐड न्यू का ऑप्शन मिल गया, ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे हम और यहाँ पे हमको पहले प्रोडक्ट का कुछ नाम देना है। तो लेट्स से मैं प्रोडक्ट का नाम देता हूँ YouTube वीडियो, ऑलराइट। उसके बाद यहाँ पे हमको एक प्रोडक्ट इंसर्ट करना है, तो हम ऐड मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से मैं एग्जिस्टिंग मीडिया जो है अ, मेरे WooCommerce के अकाउंट में, तो उस उधर से मैं इसको डाल दूंगा। अब लेट्स से मैं ये वाली वीडियो डालना चाहता हूँ, एंड स्क्रीन एम पी फोर वाली, इंसर्ट इनटू प्रोडक्ट कर दूंगा और यहाँ पे वो वीडियो हमको इंसर्ट हो गई, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। अब नीचे आप कुछ चीज़ें और डाल सकते हैं, जैसे कि रेगुलर प्राइस, sales प्राइस और एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो लेट्स से मैं इसमें एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन ऐड करता हूँ, this is a test product. ये मैंने मेरे मन से एक शॉर्ट डिस्क्रिप्शन यहाँ पे इस वीडियो के लिए ऐड कर दिया। आप आपके हिसाब से कोई भी, अ, डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं। उसके बाद हम क्लिक कर देंगे पब्लिश पे। यहाँ पे मैं पब्लिश पे क्लिक करूँगा और उसके बाद मैं क्लिक करूँगा अपडेट पे। तो हमको जो रेस्पॉन्स है इस प्रोडक्ट का वो Pabbly Connect में रिसीव हो जाएगा। तो चलते हैं Pabbly Connect पे और यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स रिसीव्ड हुआ है, जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारी डिटेल्स हमको रिसीव्ड हुई है। अ, ये तो आपका पब्लिश है स्टेटस, YouTube वो वीडियो का जो हमने पब्लिश करा था उसका रेस्पॉन्स हमको यहाँ पे रिसीव्ड हुआ है। उसके बाद दोस्तों हमको यहाँ पे टाइटल मिल गया YouTube वीडियो और यहाँ पे आपको और, अ, डिटेल्स मिल गई हैं नीचे। अब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको एक्शन स्टेप में चूज़ करना है YouTube, क्योंकि हम YouTube पे वीडियो अपलोड करना चाहते हैं। तो हम यहाँ पे सिंपली चूज़ कर लेंगे YouTube। ये मैंने YouTube टाइप कर दिया और मैं यहाँ से YouTube को सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद एक्शन इवेंट में हम चूज़ करेंगे अपलोड वीडियो। तो अपलोड वीडियो वाला ऑप्शन हमको चूज करना है, क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे और फिर हमको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन के साथ, क्लिक करेंगे कनेक्ट विथ YouTube. तो ये डायलॉग बॉक्स की मदद से हम जो YouTube का अकाउंट है वो Pabbly Connect से सक्सेसफुली कनेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे हमको पर्टिकुलर अकाउंट सेलेक्ट कर लेना है जिसमें हमारा YouTube का एक्सेस है और क्लिक करना है कंटिन्यू पे। यहाँ पे हमारा ऑथराइजेशन सक्सेसफुल हो गया। इसका मतलब ये जो हमारा YouTube का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect से हो गया यहाँ पे कनेक्ट। अब दोस्तों चैनल आईडी में मेरे सिस्टम ने ऑटोमेटिकली फेच कर ली डेमो चैनल। ये मेरा YouTube का अकाउंट है और यहाँ पे डेमो चैनल करके मेरा एक YouTube का अकाउंट है जिस पे मैं ये टच सबमिशन आपको करके बता रहा हूँ। अब हमको मैप करना है video title, video description, video URL।
तो दोस्तों यहाँ पे हम इनको एक स्टेप बाय स्टेप में इसको ऐड करेंगे। यहाँ पे हमें कैटेगरी आईडी भी करना है। आपको एक और चीज़ का ध्यान रखना है, जहाँ पे रिक्वायर्ड लिखा है वो चीज़ मैंडेटरी है, वो आपको फिल करना ही है, और जहाँ पर जैसे रिक्वायर्ड नहीं लिखा है तो उसको आप इग्नोर भी कर सकते हैं। अब वीडियो टाइटल में यहाँ पे मैप कर दूंगा प्रीवियस स्टेप से जो कि हमको रिसीव्ड हुआ है, जिसका हमने नाम दिया था YouTube वीडियोज़, तो हमने यहाँ पे ये इसको मैप कर दिया, ये हमारे वीडियो का टाइटल हो गया। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों हमको यहाँ पे वीडियो डिस्क्रिप्शन मैप करना है। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में मैप कर दूंगा, यहाँ पे सिंपली टाइप करूंगा डिस्क्रिप्शन, तो हमको यहाँ पे वीडियो का जो डिस्क्रिप्शन है this is a test product, ये भी हमको यहाँ पे मैप कर दिया है हमने। अब दोस्तों ये जो मैंने स्टेप करी इसे बोलते हैं मैपिंग। ये बहुत ही सिंपल है, आपको यहाँ पे क्लिक करना है और प्रीवियस जो डेटा आपको रिसीव हुआ है प्रीवियस स्टेप में वो आपको यहाँ पे शो होता है, उसको आप यहाँ से मैप कर सकते हैं। अब दोस्तों मैपिंग की मदद से हमेशा आप डायनामिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। इसका मतलब ये है कि जब भी ये वर्कफ्लो रन करेगा और न्यू प्रोडक्ट क्रिएट होगा woocommerce में, तो उसकी डिटेल्स भी हमको रिसीव्ड होगी हमारे Pabbly Connect में ऑटोमेटिकली, और हमारे YouTube पे वो वीडियो उस टाइटल के साथ अपलोड हो जाएगी ऑटोमेटिकली। इसलिए मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट है। कोई भी चीज़ अगर आप मैनुअली टाइप करते हैं तो वो हमेशा स्टैटिक रहेगी। अब यहाँ पे हम वीडियो यूआरएल भी डाल देंगे। तो हमने ये वाली पर्टिकुलर वीडियो सिलेक्ट करी तो, तो मैं इसका ये जो फाइल का यूआरएल है इसको मैं सिंपली यहाँ से कर लूँगा कॉपी और इधर पर कर दूंगा उसको पेस्ट। यहाँ पे मैं कर दूंगा इसको पेस्ट, ये मैंने यहाँ पे इसको कर दिया पेस्ट। उसके बाद टैग्स अगर आप कुछ डालना चाहते हैं तो डाल सकते हैं। लेट्स से मैं इसको डालना चाहता हूँ cool for example. All right, category ID आपको रिक्वायर्ड है तो इसमें लिखा है enter the video category ID to be assigned to the video. The category ID can be retrieved using the last video categories action step example 22। All right, यहाँ पे मैं कैटेगरी आईडी मैप कर दूंगा जो कि हमको रिसीव हुई है प्रीवियस रिस्पॉन्स में। हम यहाँ पे सर्च कर लेंगे कैटेगरी, तो हमको वो आईडी रिसीव हो जाएगी। ये आपको दिख रहा है आईडी, हमने यहाँ पे मैप कर दी। उसके बाद वीडियो विजिबिलिटी ऑप्शन आप यहाँ से चूज़ करते हैं, आप इसको प्राइवेट रख सकते हैं, पब्लिक रख सकते हैं। लेट्स से इसको मैं रखता हूँ पब्लिक। उसके बाद नोटिफाई सब्सक्राइबर्स का ऑप्शन कर सकते हैं आप, तो मैं इसको नो कर देता हूँ। ऑडियंस में इसमें आप चूज़ कर सकते हैं yes it's made for kids, no it's not made for kid, ये दो ऑप्शन से आप चूज़ कर लग सकते हैं। और यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट नोट दी गिवन है, जैसे कि by pressing save and send test request button you clarify that the content you are uploading complies with the YouTube terms and of conditions including the YouTube community guidelines। तो बेसिकली इसका मतलब ये है कि आप कोई भी चीज़ अगर अपलोड कर रहे हैं तो वो किसी का कंटेंट ना हो, वो कॉपीराइट वाला इशू ना है, तो ये सब चीज़ आपको ध्यान रखना है और YouTube की टर्म्स एंड कंडीशंस को ध्यान में रख के YouTube की कोई सी वीडियो यहाँ पे अपलोड करना है। तो हमने सही चीज़ अपलोड करी है, फिर हम क्लिक करेंगे save and send test request वाली बटन पे। तो उसके बाद आप देखेंगे हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स यहाँ पे रिसीव्ड होगा। जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, हमको नीचे एक रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है। ऑलराइट, यहाँ पे हमको वो रेस्पॉन्स टाइप मिल गया है, ठीक है। और हमारा अब YouTube पे हम चेक करेंगे कि ये वीडियो अपलोड हुई है या नहीं YouTube पे। तो मैं आपको ले चलता हूँ मेरे YouTube के अकाउंट पे, और यहाँ पे कंटेंट में मैं जैसे ही आपको रिफ्रेश करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमको एक वीडियो यहाँ पे अपलोड हो गई है। ये प्राइवेट है इसका स्टेटस, और हमने ये जो टाइटल दिया था YouTube वीडियो, इसको मैं ओपन करके बताता हूँ आपको। तो ये वीडियो, वीडियो हमको जो है यहाँ पे अपलोड हो गई है। इसको मैं अगर प्ले करके बताऊँगा तो ये वही वीडियो है।
Not just these applications.
जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ये वही वीडियो है जो मैंने अभी अपलोड करी YouTube पे, ये यहाँ पे शो हो रही है।
Multiple application.
इसमें ब्लैंक इसलिए शो हो रहा है क्योंकि मैंने कोई भी इमेज इसमें नहीं डाला। आप इसमें इमेज भी डाल सकते हैं आपकी वीडियो में, तो वो एक थंबनेल के लिए काम करेगा और यहाँ पे वो उसमें वो इमेज शो होगा। तो दोस्तों ये पूरा प्रोसेस इन दो स्टेप का है, आप भी इस प्रोसेस को कर सकते हैं। इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है, बहुत ही जल्दी आप आसानी से इसको कर लेंगे। अगर आप भी इस automation पे वर्क करना चाहते हैं तो इस automation की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगी। ये वो पर्टिकुलर लिंक है जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। और अगर आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी integration बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.